मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जनवरी 2022 में वाहन खरीदने के लिए कौन-कौन से दिन शुभ मुहूर्त बन रहे हैं जिसमें आप अपने वाहन को खरीद सकते हैं। वाहन आपका किसी भी प्रकार का हो सकता है, किसी की साइकिल भी हो सकती है, किसी की मोटरसाइकिल हो सकती है, किसी का कार हो सकता है, ट्रैक्टर हो सकता है, बस हो सकता है, कॉमर्शियल वाहन हो सकता है, पर्सनल यूज के लिए वाहन हो सकता है। किसी भी प्रकार का वाहन हो, उसके खरीदने के लिए क्या मुहूर्त हो उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अब मुहूर्त क्यों जरूरी है? क्योंकि आपकी बहुत सारी गाढ़ी कमाई इसमें लग रही है। बहुत सारे लोग तो लोन लेकर गाड़ी लेते हैं, तो ऐसे में सही मुहूर्त का चयन होना आवश्यक है, क्योंकि अगर गलत मुहूर्त में आप वाहन ले लेते हैं तो आपको नुकसान होता है। कमर्शियल यूज के लिए लेते हैं तो उस वाहन से आपको फ़ायदा नहीं हो पाता। कई बार गाड़ियों को आप देखेंगे दुर्घटना वगैरह होते रहता है। तो ऐसे में अच्छे मुहूर्त में ही वाहन को लेना चाहिए। जब लेना ही है तो क्यों ना अच्छे समय में ही लें। तो वही आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण वीडियो में जानकारी मिल पाए। साथ ही कमेंट बॉक्स में हमें भी बताइए कि आप कौन सा वाहन खरीद रहे हैं और आपने कौन से दिन का चयन किया है। देखिए, वाहन खरीदने का मैं मुहूर्त आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले यह जरूर आवश्यक है जानना कि किस किस दिन तो हमें वाहन बिल्कुल खरीदना ही नहीं चाहिए। उस दिन किसी पंडित से किन्हीं से भी मुहूर्त दिखाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जैसे मंगलवार और शनिवार को वाहन का मुहूर्त नहीं बनता है। मंगलवार और शनिवार को भूल से भी वाहन नहीं खरीदना चाहिए। और कब नहीं खरीदना चाहिए? जब जब भद्रा आए यानी कि विष्टिकरण आए, भद्रा में भी वाहन को नहीं खरीदना चाहिए। और हर रोज राहु काल चलता है, तो राहु काल में आपको वाहन नहीं खरीदना है। राहु काल की जानकारी कैसे मिलेगी आपको, भद्रा की जानकारी कैसे मिलेगी? हर रोज मैं आपको इसी चैनल पर पंचांग बताता हूं। जैसे कल का पंचांग आज ही शाम में साढ़े चार बजे अपलोड हो जाता है, तो आप कल के बारे में आज ही जान सकते हैं कि कल भद्रा है या नहीं है और राहु काल किस समय रहेगा कल। उस कालखंड का चयन नहीं करना है आपको वाहन खरीदने के लिए। इसके अलावा कब, जब आपकी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें और बारहवें भाव में हो तब भी आपको वाहन नहीं खरीदना चाहिए। जब भी राशि से चौथे, आठवें और बारहवें भाव में चंद्रमा हो और अच्छा मुहूर्त भी बन रहा है, तब भी अगर आप वाहन खरीदते हैं तो आपको दुर्घटना का सामना करना पड़ता है। ऐसी और भी बहुत चीज़ें हैं जिसका चयन हमें करना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए। अगर आप व्यक्तिगत तौर पर Vahan Muhurt निकलवाना चाह रहे हैं, होता है यहाँ पे मैं जनवरी में तीन मुहूर्त आपको बता रहा हूँ, तीन बड़े मुहूर्त जो कि पूरे दिन दिन भर के हैं, कम से कम चार घंटे का जो मुहूर्त है वही मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा भी छोटे छोटे मुहूर्त और बनेंगे। और अपनी राशि के अनुसार आप मुहूर्त जानना चाह रहे हैं, अपने जगह के अनुसार अगर मुहूर्त जानना चाह रहे हैं आप, तो व्यक्तिगत तौर पर भी मुहूर्त निकलवा सकते हैं। इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको संपर्क करना है, आपको व्हाट्सएप पे लिखना है Vahan Muhurt. यहाँ पे सिर्फ एक सौ एक रुपये की दक्षिणा राशि जमा कराकर आप अपने लिए वाहन का मुहूर्त निकलवा सकते हैं, अपनी राशि के अनुसार, अपने जगह के अनुसार और अपनी सुविधा के अनुसार।
क्योंकि ये तीन जो मुहूर्त देने वाला हूँ उसमें होता है कई लोगों के लोन पास नहीं हो पाए, कोई वहाँ पहुँच नहीं पाया, अलग अलग लोग अलग अलग तरह की समस्या, किसी के पैसे अरेंज नहीं हो पाए, तो हो सकता है ये तीन दिन आपको सूट ना करे किन्हीं ना किन्हीं वजह से, तो घबराने की कोई बात नहीं है, आपको इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है। आइए अब शुभ मुहूर्त कौन कौन से बने हैं जानते हैं। सबसे पहला शुभ मुहूर्त बनेगा बुधवार 5 जनवरी 2022 को। इस दिन तिथि रहने वाली है क्रमशः तृतीया और चतुर्थी, नक्षत्र श्रवण और धनिष्ठा रहने वाला है और शुभ मुहूर्त बनेगा सूर्योदय से लेकर शाम के छह बजकर बीस मिनट तक। इस पूरे दिन भर में आप वाहन को खरीद सकते हैं। बस आपको राहु काल का ध्यान रखना है। 5 जनवरी का राहु काल आपको 4 जनवरी के ही शाम के साढ़े चार बजे मिल जाएगा पंचांग के वीडियो में। दूसरा शुभ मुहूर्त बनेगा सोमवार 17 जनवरी को 2022 को। इस दिन तिथि क्रमशः पूर्णिमा और प्रतिपदा रहने वाली है। नक्षत्र पुष्य और पुनर्वसु रहेंगे। शुभ मुहूर्त बन रहा है दिन के तीन बजकर पैंतीस मिनट से लेकर अहोरात्रि तक। अहोरात्रि अर्थात पूरी रात्रि तक। तो पूरी रात्रि तक तो आप वाहन खरीद नहीं पाएंगे। जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला हुआ है उस दिन, तब तक आप वाहन खरीद सकते हैं दिन के साढ़े तीन बजे के बाद। राहु काल का ध्यान रखना यहाँ भी आवश्यक है। तीसरा और जनवरी 2022 का जो बड़े मुहूर्त बन रहे हैं उसमें तीसरा सबसे अंतिम मुहूर्त जो है वो बन रहा है रविवार 23 जनवरी 2022 को। इस दिन तिथि रहने वाली है क्रमशः पंचमी और षष्ठी, नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी और क्रमशः हस्त रहेगा और इस दिन शुभ मुहूर्त बनेगा सुबह के नौ बजकर चौदह मिनट से लेकर अहोरात्रि तक आप वाहन खरीद सकते हैं। अर्थात इस दिन जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे वाहन खरीद सकते हैं। आपको राहु काल का बस ध्यान रखना है। राहु काल की जानकारी 22 जनवरी को शाम के साढ़े चार बजे पंचांग के वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो ये तीन मुहूर्त बताया आपको मैंने, जो कि चार घंटे या इससे बड़े मुहूर्त बन रहे हैं। अगर आपको तीनों मुहूर्त सूट नहीं करा किन्हीं ना किन्हीं वजह से, तो मैंने जैसा कि बताया आपको इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है। वहाँ लिखना है Vahan Muhurt. व्हाट्सएप पे Vahan Muhurt लिखेंगे, अपने आप आपको आ जाएगा क्या क्या चीज़ आपको बताना है। जैसे आपको वहाँ बताना पड़ता है अपनी नाम, जिनके नाम से गाड़ी खरीद रहे हैं उनकी राशि क्या है, किस शहर से गाड़ी खरीदना चाह रहे हैं और कब से कब तक के बीच में खरीदना चाह रहे हैं, ये सब आपको पूछा जाता है। वहीं पे अपने आप से प्रश्न आ जाएगा, उसका उत्तर आप दे दीजिएगा और एक सौ एक रुपये की दक्षिणा राशि जमा कराकर आप वाहन का मुहूर्त जान सकते हैं। तो मित्रों यहाँ पे मैंने आपको Vahan Muhurt बताया जो कि जनवरी 2022 के लिए है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।